एक और एक्सेसरी जो आप ले सकते हैं Kaziranga edition S के साथ, वो है ये मल्टी यूटिलिटी पैक जो आप front seat के साथ अटैच कर सकते हैं एंड इसके अंदर आप छोटी निक नैक्स एंड चीज़ें रख सकते हैं।
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's
अगर आप टाटा की बात करें तो उनकी एस काफ़ी पॉपुलर है आज के मार्केट में। आप Safari की बात कीजिए या उनकी रिसेंटली लॉन्च जो पंच है या उनकी five star rated Nexon, सारी एस की काफ़ी एक अच्छी खूबियाँ है जो मार्केट में काफ़ी लोगों को पसंद आई। अब टाटा मोटर्स अपनी स्पेशल एडिशंस के लिए भी जानी गई है, जैसे कि जो डार्क एडिशन है या Safari का एडवेंचर पर्सोना एडिशन है। आज हम देखने वाले टाटा की Kaziranga range of SUVs. अब टाटा ने काजीरंगा रेंज में सिर्फ कॉस्मेटिक ही नहीं बट काफ़ी फीचर के अपडेट्स भी दिए गए। तो let's see कि आज क्या है इन न्यू SUVs में। Also if you want to watch this walk around in English then click on the link given above. अब अगर Harrier Kaziranga edition की बात की जाए तो सबसे नोटिसेबल चेंज जो है वो है इसका न्यू बेज शेड। ये आपको दूसरी SUVs में भी मिलेगा, तो ये एक कॉमन चीज़ है जो हर रेंज में आपको मिलने वाला है। अब आगे देखा जाए तो इसकी जो ग्रिल है इसमें आपको piano Black elements मिलेंगे and even lower down जो आपका जो स्किड प्लेट था वो ब्लैक किया गया है। साइड में आते हुए इसके जो 18 inch alloy wheels है उन्हें again Black treatment दिया गया है और आपको हर SUV में इधर एक राइनोसरस का Mascot मिलेगा जो इस रेंज को सिग्निफाई करता है। आपके O R V Ms again piano black में किए गए हैं और जो डोर हैंडल्स पे पहले जहाँ क्रोम था अब piano Black finish दिया गया। आपकी जो रूफ है वो आपको ब्लैक में मिलेगी। अब पीछे की बात करें तो ज़्यादा चेंजेस नहीं दिए गए, सिर्फ ये है कि आपको जो Harrier की जो बैजिंग है वो आपको ब्लैक कलर में मिलेगी। और अगर आप इनकी बूट खोलें, जो बूट मैट है उसके ऊपर आपको काजीरंगा लिखा हुआ मिलेगा और अगेन राइनोसोरस का Mascot मिलेगा। अब अगर इंटीरियर्स की बात की जाए तो Harrier Kaziranga edition में आपको जो soft touch materials है इधर आपको बेज का ट्रीटमेंट दिया जाएगा और जो piano Black finish है वो आपको door handles and grab handles में दिया जाएगा। और आपको ये ऑप्शनल एक्सेसरी भी मिलती है जो एक अम्ब्रेला होल्डर है, अगेन काजीरंगा के लोगों के साथ। अगर आप इंटीरियर्स की बात करें तो dashboard again Black colour में किया गया है, पर आपको ये वुडन इंसर्ट्स मिलेंगे जो dashboard की लेंथ पे रन करेगा और उसके नीचे एक piano Black element. अब टाटा ने काफ़ी फीचर्स भी ऐड किए नई Harrier में, जैसे कि आपको एक कैबिन का एयर प्योरीफायर दिया जाता है और अब ये touch screen infotainment system wireless Android Auto and Apple CarPlay के साथ आता है। ऑल्सो आपको मिलेगा अब ventilated seats for both the driver and the passenger. आपको सीट्स में भी इसका बेज ट्रीटमेंट दिया गया है जो लेदर है एंड इधर जो काजीरंगा का फिनिश है वो फिर से दिया गया है। अब टाटा की स्मॉलेस्ट SUV जो पंच है काफ़ी रिसेंटली लॉन्च हुई थी मार्केट में और काफ़ी इंप्रेस किया उसने लोगों को। अब पंच का जो first ever special edition है वो है ये Kaziranga edition. Again आपको यही बेज कलर का ट्रीटमेंट दिया जाएगा एंड आपको piano Black के एलिमेंट्स सब जगह दिए जाएंगे, जैसे कि आपका front grille हो गया इधर। आप अगर साइड में आए तो इसकी जो 16 इंच अलॉय व्हील्स है अगेन ब्लैक में किए गए हैं। आपको फिर से एक राइनोसरस का Mascot मिलेगा इधर। इसके जो ओ आर वी एम्स है अगेन piano Black में किए गए हैं। अगेन आपकी जो रूफ है ब्लैक में है और जैसे आपने Harrier में देखा जो पंच लोगो है वो ब्लैक में किया गया है। और फिर से आपको इसकी बूट में काजीरंगा का मैट दिया जाएगा। अब जैसे हमने Harrier Kaziranga edition में देखा था, इधर आपको बेज इंसर्ट्स नहीं मिलेंगे पर ये फुली ब्लैक्ड आउट रहेंगे। आपके जो डोर हैंडल्स है वो piano Black में फिनिश किया गया है। जो सीट्स है आपकी वो आपको बेज में की गई है एंड इसके ऊपर आपको एक राइनोसरस का Mascot दिया जाता है। बाकी जो आपका जो dashboard है वो ब्लैक में किया गया है, बट अगेन इधर एक बेज इंसर्ट दिया गया है। अब Nexon Kaziranga edition देखा जाए तो इसमें सबसे ज़्यादा फीचर्स ऐड किए गए टाटा की तरफ से। अगेन एक्सटीरियर्स में आपको बेज कलर दिया जाएगा। आपको front में जो ग्रिल है piano Black में है एंड जो ट्राई एरो एलिमेंट्स है ये आपको piano Black में दिए जाएंगे। अलॉय व्हील्स इसके अगेन ब्लैक किए गए हैं। दूसरी गाड़ियों की तरह आपको इधर राइनोसरस का Mascot दिया जाएगा। piano Black elements किए गए हैं इधर। अगेन आपकी रूफ ब्लैक में है और पीछे आए तो वापस जो नेम Nexon दिया गया है वो ब्लैक में है। आपको जो बूट लिड है इधर भी आपको एक piano Black finish दिया जाता है और जो बूट मैट है फिर से अगेन काजीरंगा का स्पेशल वाला है। अब Nexon में भी आपको Harrier की तरह बेज इंसर्ट्स नहीं मिलेंगे, इंस्टेड ये सब ब्लैक है एंड जो door handles and grab handles है वो piano Black में किए गए हैं। Interiors again black है पर आपको इधर Tropical Wood का फिनिश दिया जाएगा एंड आपके स्टीयरिंग व्हील एंड अदर जितने भी एलिमेंट्स है सब piano Black में है। जो सीट्स है ये बेज leatherette कहती है टाटा इन्हें और इनके ऊपर आपको राइनोसरस का Mascot दिया जाता है। अब अगेन फीचर्स के मामले में Nexon में सबसे ज़्यादा नई चीज़ें दी गई है। फर्स्टली आपको वेंटिलेटेड सीट्स अब मिलती है ड्राइवर एंड पैसेंजर के लिए। इधर एक ऑटो डिमिंग I R V M दिया गया है और अब टाटा ने इसके अंदर अगेन एयर प्यूरिफायर दिया है। अब टाटा की फ्लैगशिप SUV Safari, इसके अंदर हमने रिसेंटली डार्क एडिशन भी देखा था और अब Kaziranga edition का ट्रीटमेंट भी दिया गया है इसे। अगेन इसके ऊपर आपको मिलेगा बेज का सेम कलर एंड जो ट्राई एरो एलिमेंट्स है इधर ग्रिल में वो अगेन piano Black में दिए गए हैं। जो 18 इंच अलॉय व्हील्स है Harrier की तरह उनमें ब्लैक ट्रीटमेंट दिया गया है। आपको फिर से Mascot दिया जाएगा इधर राइनोसरस का। Piano black O R V Ms, door handles again in piano black. जो रूफ रेल्स है वो भी ब्लैक में फिनिश किया गया है एंड आपका रूफ भी ब्लैक में है। अगेन पीछे आपको Safari जो लोगो है वो ब्लैक में फिनिश किया गया है और इसकी बूट में आपको काजीरंगा का मैट दिया जाएगा। अब Harrier की तरह आपको Safari में भी सॉफ्ट टच एलिमेंट्स के लिए बेज ट्रीटमेंट दिया गया है and piano black door handle plus आपके जो ग्रैब हैंडल्स है।
अगेन dashboard की बात किया जाए तो सब ब्लैक में फिनिश्ड है एंड आपको Tropical Wood finish दिया जाएगा जैसे Nexon एंड Harrier में है। अब Safari में भी टाटा ने जो फीचर्स पहले देखे गए हैं टॉप एंड वेरिएंट में वो दिए हैं, जैसे कि आपके वेंटिलेटेड सीट्स है, आपकी जो टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट है जो हैरियर के साथ शेयर की गई है उसमें again wireless Android Auto and Apple CarPlay दिया गया है एंड अगेन कैबिन का प्योरीफायर दिया गया है। अगेन जो आपकी सीट्स है बेज में फिनिश की गई है, लेदर है एंड इनमें राइनोसरस का मैस्कॉट दिया गया है। अब अगर रेयर सीट की बात की जाए तो जो Safari Kaziranga edition में यूनिक फीचर है वो है इसका जो मैस्कॉट है वो आपको सेकंड रो में भी दिया जाएगा Headrests में एंड आपको वेंटिलेटेड सीट्स भी मिलेंगी, पर ये सिर्फ सिक्स सीटर वेरिएंट्स में है और सेवन सीटर वेरिएंट्स में आपको वेंटिलेटेड सीट्स नहीं दी जाएगी। एक और एक्सेसरी जो आप ले सकते हैं Kaziranga edition SUVs के साथ वो है ये मल्टी यूटिलिटी पैक जो आप front सीट के साथ अटैच कर सकते हैं एंड इसके अंदर आप छोटी निक नैक्स एंड चीज़ें रख सकते हैं। एंड अगेन ये आपको जो बॉटल दी गई है काजीरंगा स्पेशल एडिशन वाली। अब देखा जाए तो टाटा ने काफ़ी चेंजेस किए हैं उनकी काजीरंगा रेंज ऑफ SUVs में। काफ़ी नए फीचर्स भी ऐड किए गए जो आपको फ्यूचर में लाइनअप में देखे जाएंगे, जैसे कि जो Nexon है, वेंटिलेटेड सीट्स है, वो आप फ्यूचर में देख सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा मीनिंगफुल एडिशन है। अब अगर pricing की बात की जाए तो हर SUV अपने टॉप एंड वेरिएंट के ऊपर बेस्ड है। तो अब पंच की बात की जाए तो वो 8.58 लाख से स्टार्ट होती है। Nexon Kaziranga edition आपकी पेट्रोल इंजन के साथ 1178 लाख में पड़ेगी। The diesel है वो 13.08 लाख होगी। जो Harrier है वो 20.4 लाख से स्टार्ट होती है एंड जो फ्लैगशिप SUV है Safari उसका seven seater Kaziranga edition start होता है 21 लाख से। तो कैसी लगी आपको टाटा की Kaziranga range of SUVs? Comments में ज़रूर बताइए कि आपकी फेवरेट कौन सी है। Till then, rev hard and rev free.